हेलो दोस्तों, वेलकम। इस वीडियो में हम ये क्वेश्चन करेंगे। इसमें हमें x और y की वैल्यू फाइंड करनी है। तो बेसिकली जैसे हम लीनियर इक्वेशन सॉल्व करते हैं हमें वैसे ही करना है, लेकिन इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में एक डिफरेंट ट्रिक लगेगी, एक यूनिक ट्रिक है जो कि इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं उनमें हमें अप्लाई करनी पड़ती है। अगर आपको ट्रिक पता नहीं है तो फिर इन क्वेश्चंस को करने में आपको बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि वो ट्रिक क्या है। सो let's start. सबसे पहले हमारे पास ये क्वेश्चन है 21 upon x plus 47 upon y is equal to 110 और दूसरा इक्वेशन है, ये इक्वेशन नंबर 1 नाम दे देते हैं, और जो सेकंड इक्वेशन है वो ये है 47 upon x plus 21 upon y is equal to 162। इस तरह के क्वेश्चंस आप भी जानते होंगे। पहला स्टेप क्या होता है, लेट जो 1 अपॉन एक्स है उसको u ले लीजिए एंड 1 अपॉन y को v, जिससे कि हमारे पास सिंपल इक्वेशन मिल जाए हमें। 21u plus 47v is 110 और दूसरा 47u plus 21v is equal to 162। इसको नाम दे देते हैं equation number 3 and equation number 4। तो यहां तक तो क्लियर है। अब इसके बाद कुछ स्टूडेंट्स यहां पे एलिमिनेशन मेथड अप्लाई करने की कोशिश करते हैं कि इसमें 21 का मल्टीप्लाई करके इसमें 47 का और कट, बट इससे बहुत ज्यादा टाइम लगता है। यहां पे खास बात देखिए, 21, 47 और यहां पे 47, 21। जब भी आपके पास ये होता है तो आपको क्या करना है, पहले इन दोनों को प्लस करना है और फिर माइनस करना है। तो हम क्या करेंगे, देखो एडिंग, पहले प्लस कर रहे हैं, ठीक है, equation 1 and, uh, equation 3 and 4। तो इन्हें जब हम प्लस करेंगे तो क्या होगा, देखो प्लस करने से क्या होगा, ये हो जाएगा, uh, 7 प्लस 1 8, 68 u plus ये भी 68 हो जाएगा, v is equal to, और ये प्लस करके आएगा 272। अब ये जो पूरी इक्वेशन है ये 68 से डिवाइड हो रही है, यानी अगर आप 68 से 68 कॉमन लेंगे या फिर पूरे में 68 से डिवाइड करो तो क्या हो जाएगा, u plus v is equal to 4, ये 68 से कैंसिल हो जाता है। तो पूरी इक्वेशन को मैंने डिवाइड कर दिया किससे, 68 से, और मुझे ये मिल गई है। इसको मैं नाम दे देता हूं इक्वेशन 5, ठीक है। अब हम करेंगे इनको सब्ट्रैक्ट।
Subtracting equation four from third. तो हम इसमें से इसे सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो देखो जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हम क्या करेंगे, साइन चेंज करते हैं। ये काम आप रफ में अलग से कर सकते हैं। माइनस, क्योंकि ये बड़ा माइनस का है तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी सिक्स यू, ये प्लस में आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स वी और ये हो जाएगा माइनस फिफ्टी टू। इसको हम यहां पे लिख देंगे। तो जो एक ये इक्वेशन है इसको मैंने यहां पे लिख दिया है। अब ये जो पूरी इक्वेशन है अगेन ये 26 से डिवाइड हो रही है, तो ये हो जाएगा minus u plus v is equal to minus two. ठीक है, इस पूरी इक्वेशन को मैंने 26 से डिवाइड कर दिया है, ये आ गया है। इसको नाम दे देते हैं इक्वेशन 6। अब आप केवल फोकस इन दोनों में करो तो देखो ये जो क्वेश्चन इतना टफ हो सकता था बहुत अब इजी हो गया है। अब आप देखो अगर आप इन दोनों को प्लस करते हो, adding equation fifth and six, तो इनको ऐड करके क्या आएगा, देखो u plus v is equal to four, ये मैंने लिख दिया है और ये ऐसे लिख दिया है। जब आप इन्हें प्लस करेंगे तो u से u कट जाएगा और टू वी आ जाएगा टू, और यहां से आ जाएगा क्या, v is equal to one. V की वैल्यू को हम यहां पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, u प्लस v की जगह पे मैंने वन रख दिया है, फोर आ गया और इससे u आ जाएगा थ्री। अब u और v एक बार आ गए हैं तो फिर आगे बहुत सिंपल है, क्योंकि हमने वन अपॉन एक्स को u लिया था तो क्या हो जाएगा, देखो वन अपॉन एक्स जो है वो u है यानी थ्री, तो इससे आ जाएगा x is equal to one upon three, और जो वन अपॉन y है जिसको हमने v लिया था ये वन है तो y हो जाता है जस्ट वन। तो आंसर फाइनली आ जाएगा x is equal to one upon three and y is equal to one, और ये हमारा फाइनल आंसर है। ऑलराइट, तो आई होप आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है subscribe to the channel. Thank you for watching and I will see in the next video. Take care, God bless you.